Maharashtra की एनडीए सरकार ने गुरुवार को दो बड़े फैसले लिए। एक तरफ उसने राज्य अनुसूचित जाति आयोग को संवैधानिक दर्जा देने का फैसला कर लिया, तो वहीं केंद्र सरकार से ओबीसी क्रीमी लेयर की लिमिट बढ़ाकर 15 लाख रुपए देने तक करने की सिफारिश की। फिलहाल यह सीमा 8 लाख रुपए की ही है। वहीं एक फैसला केंद्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने लिया है, जिसके तहत Maharashtra की 19 ओबीसी जातियों और उपजातियों को केंद्र की पिछड़ा सूची में शामिल किया गया। इन जातियों में गुजर, लोध, डांगरी, भोयर आदि शामिल हैं। इन फैसलों से कितनी जातियों को किस तरह से फायदा होगा, यह अलग से अध्ययन का विषय हो सकता है, लेकिन अहम बात यह है कि eknathshinde के नेतृत्व वाली सरकार के इस फैसले से चुनावी समीकरण पलट सकते हैं। राज्य में अगले महीने ही इलेक्शन की तैयारी है और अगले सप्ताह कभी भी चुनावों का ऐलान हो सकता है। जानकारों का मानना है कि जिन 19 ओबीसी जातियों को केंद्रीय सूची में डाला गया है, उनकी संख्या लगभग 30 सीटों पर इतनी है कि वे चुनावी परिणाम बदल सकते हैं। इसी तरह लगभग एक दर्जन ऐसी सीटें हैं जहां दलित समुदाय के लोगों की इतनी आबादी है कि वह चुनावी रुख को बदल सकते हैं। इन सारे समीकरणों को साधते हुए मिशन 40 का प्लान तैयार किया गया। भाजपा, शिवसेना और एनसीपी के गठबंधन को लगता है कि इन फैसलों से वह राज्य के समीकरणों को ही बदलने में सफल हो पाएंगे। इन फैसलों की एक बड़ी वजह राज्य में बीते कई सालों से चल रहा मराठा आंदोलन है। मनोज जारांगे पाटिल के नेतृत्व में कई बार मराठा आरक्षण के लिए आंदोलन हो चुका है। एक बार फिर से चर्चा तेज है। माना जाता है कि राज्य में मराठाओं की आबादी लगभग तीस फीसदी है। यदि उनका बड़ा हिस्सा सरकार से नाराज होगा तो नुकसान होना तय है। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि स्थिति इस वक्त की जो सामने आ रही है वो जाहिर तौर पर यह बता रही है कि क्या Maharashtra के चुनाव में भी बीजेपी को बड़ा फायदा मिलता नजर आएगा। Maharashtra चुनाव से पहले जो तैयारी बीजेपी की है उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि बीजेपी बड़ी जीत हासिल कर सकती है।